हेलो बच्चों, welcome to the brainstorm the daily challenge series, जहां पे कि हम डिस्कस कर रहे हैं डेली चैलेंजिंग प्रॉब्लम्स। और ऐसा ही एक प्रॉब्लम कल आपको एज अ होमवर्क गिवन होगा बच्चों, और I hope कि आप सभी ने उसका बहुत ही अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा और उसमें एक नई बात आपको सीखने को मिली होगी। तो चलिए बच्चों देखते हैं हम आज का हमारा चैलेंजिंग प्रॉब्लम। इस क्वेश्चन में हमें बोला गया है बच्चों एक सिलेंड्रिकल रोड है, जैसा कि आप डायग्राम में देख भी सकते हैं। लेंथ कितना गिवन है उसका 64 सेंटीमीटर गिवन है। ठीक है बच्चों, लेंथ कितना गिवन है हमें 64 सेंटीमीटर गिवन है। क्रॉस सेक्शन रेडियस आर कितना गिवन है 2 upon under root pi given है। ठीक है, 2 upon under root pi centimetre given है। तो देखते हैं ये 64 सेंटीमीटर, ये क्रॉस सेक्शन रेडियस हमें कितना गिवन है 2 upon under root pi centimetre given है। आगे बोला गया है कि ये रोड जो है बेटा ये सराउंडिंग से परफेक्टली क्या है, इंसुलेटेड है। सरफेस जो है सराउंडिंग से परफेक्टली इंसुलेटेड है। और ये कितने डिस्टेंस पे रखा हुआ है, ये 50 आर डिस्टेंस पे रखा हुआ है एक इंफ्रारेड पॉइंट सोर्स एस से, जो कि जिसका कि पावर है 1.25 kilowatt as shown in figure. This is the question. Now आगे बोला गया the lateral surface of the rod is perfectly insulated from the surrounding, the cross section A absorbs 80% of the incident energy. यानी कि ये जो हमारा इंफ्रारेड पॉइंट सोर्स है ये जितनी एनर्जी रेडिएट कर रहा होगा, जितनी एनर्जी इस क्रॉस सेक्शन ए पे इंसिडेंट हो रही होगी उसका 80% ये एब्जॉर्ब करेगा। ठीक है बच्चों, इसका मतलब हम कुछ ऐसे समझ सकते हैं, ये एनर्जी ये रेडिएट कर रहा है, ठीक है बच्चों, और इसका 80% ये एब्जॉर्ब कर रहा है। आगे बढ़ते हैं, the cross section A absorbs 80% of the incident energy has temperature TA in steady state. Steady state में इसका टेम्परेचर कितना हो जाएगा TA। आगे बढ़ते हैं, the surface B is radiating energy into space and the wavelength emitted by it with maximum energy density is ten to the power five angstrom. इस एंड का टेम्परेचर टीबी होगा बच्चों, ठीक है, और ये कितनी एनर्जी की मैक्सिमम एनर्जी डेंसिटी की कितनी वेवलेंथ जो रेडिएट कर रहा है उसकी वेवलेंथ कितनी होगी, उसकी वेवलेंथ होगी ten to the power five angstrom. हमें बोला गया कि find the value of T A, temperature of end A in Kelvin if conductivity varies with the temperature as K equals to T upon T A. ठीक है, कंडक्टिविटी के लिए यहाँ पे एक रिलेशन हमें गिवन है बच्चों। आगे बढ़ते हैं, assume that the rate of flow of heat, rate of flow of heat यानी कि heat current through the rod is steady, steady बोला गया है।
वीन्स कांस्टेंट बोला गया है हमें 0.003 metre kelvin. This is the question बच्चों। अब यहाँ पे हम थोड़ी सी एक दो बातें डिस्कस कर लेते हैं। अब देखते हैं कि ये जो पॉइंट सोर्स है बच्चों, ये जितनी एनर्जी रेडिएट कर रहा होगा और वो जितने एरिया को एनक्लोज करेगी, वो जितने एरिया को एनक्लोज करेगी, ठीक है, वही हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे एरिया हो जाएगा आगे, और उसके लिए रेडियस हो जाएगी कितनी हमारी 50 आर हो जाएगी, ठीक है बच्चों, उसकी रेडियस हो जाएगी 50 आर. 64 सेंटीमीटर लेंथ गिवन है, परफेक्टली इंसुलेटेड है, क्रॉस सेक्शन रेडियस हमें गिवन है, टी ए और टी बी हमें नहीं गिवन है, और बच्चों यही हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है बच्चों। चलिए अब हम देखते हैं, हम जानते हैं बच्चों इंटेंसिटी इक्वल्स टू होता है पावर अपॉन एरिया, ठीक है। यहाँ पे पावर हमें गिवन है इस पॉइंट सोर्स की, और एरिया भी हम निकाल लेंगे, ये रेडियस हमें पता लग गई तो एरिया भी निकल जाएगा, तो वहां से हमारी इंटेंसिटी आ जाएगी। चलिए निकालते हैं, तो इंटेंसिटी कितनी आती है 1.25 kilowatt, that is 1.25 into ten to the power three upon area मेरा हो जाएगा बच्चों 4 पाई। अब आर रेडियस कितनी होगी 50 आर, तो 50 आर का स्क्वायर, और आर की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ 2 अपॉन अंडर रूट पाई, उसका स्क्वायर करेंगे तो 4 अपॉन पाई। तो यहाँ पे निकाल लेते हैं हम कितनी हो जाएगी हमारी intensity 1.25 into ten to the power three divided by four pi into fifty into fifty twenty five hundred into four into pi, ठीक है। Two upon under root pi that is four upon pi, four upon pi, ठीक है बच्चों। आगे देखते हैं, पाई से पाई कैंसिल आउट हो गया, फोर इंटू फोर सिक्सटीन हो जाएगा, तो ये मेरा बन गया यहाँ पे twelve point five upon sixteen into twenty five. Twelve point five से ट्वेंटी फाइव गया टू टाइम्स, तो ये हो गया मेरा वन बाई थर्टी टू। तो मेरी इंटेंसिटी कितनी आ गई बच्चों वन अपॉन थर्टी टू। ये मेरी इंटेंसिटी आ गई किसकी, ये जो यहाँ से एनर्जी रेडिएट हो रही है, ठीक है। इंटेंसिटी आ गई मेरी वन बाई थर्टी टू। अब इंटेंसिटी आ गई, अब ये वाली जो लाइट, ये जो पावर सोर्स है, ये जो एनर्जी रेडिएट कर रहा होगा वो इंसिडेंट होगी इस पे और ये इसको एब्जॉर्ब करेगा। तो अब हमें क्या निकालना है कि कितनी पावर इस ए क्रॉस सेक्शन पे एब्जॉर्ब हुई, यानी कि इसने कितनी पावर रिसीव की, ठीक है। तो देखे निकालते हैं, अब हम निकालेंगे Power received at A, और वो क्या होगा कि जो इंसिडेंट हो रही है उस पर एनर्जी उसका 80%। तो इंसिडेंट एनर्जी क्या होगी हमारी, देखो तो पावर रिसीव्ड एट ए हो जाएगा 80% of incident energy, that is power. अब देखो तो 80% है तो 80 बाई 100 इंटू पावर हो जाएगा इंटेंसिटी इंटू एरिया। तो इंटेंसिटी अभी हमारी कितनी आई, वो आई बच्चों one by thirty two into area करेंगे, एरिया हमारा हो जाएगा area of cross section that is pi r square, pi into r, r कितना गिवन है two upon under root pi, उसका स्क्वायर करेंगे that is four upon pi, pi से पाई कैंसिल, फोर से थर्टी टू गया एट टाइम्स, एट से एट्टी गया टेन, टेन से हंड्रेड टेन टाइम्स। ठीक है बच्चों, तो power received at end A कितनी हो गई बच्चों, ये हो गई मेरी फाइनली 0.1 जूल पर सेकेंड। ठीक है, इतनी पावर एंड ए पे रिसीव हो रही होगी 0.1 जूल पर सेकेंड, पहली चीज। अब बच्चों स्टेडी स्टेट की बात है, एनर्जी रेडिएट कर रही है, वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ हमें क्या बोलता है, वो बोलता है lambda M, lambda maximum into T equals to constant, equals to constant. उस कांस्टेंट की वैल्यू हमें गिवन है, मैक्सिमम वेवलेंथ गिवन है, टी निकाल लेंगे। अच्छा ये टी कौन सा होगा, ये होगा बच्चों एंड बी का, बिकॉज एनर्जी स्पेस में कहां से रेडिएट हो रही है, एंड बी से ही हो रही है, इसलिए टी बी। ठीक है बच्चों, इसकी वैल्यू हमें कितनी गिवन है, इसकी वैल्यू हमें गिवन है ten to the five, ten to the power five angstrom, यानी कि ten to the power five into ten to the power minus ten metre T B. और वीन्स कांस्टेंट हमें कितना गिवन है, zero point zero zero three metre kelvin, तो मीटर से मीटर कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा केल्विन। ठीक है बच्चों, तो इसको सॉल्व किया तो ये तो आ गया ten to the power minus five, ये टी बी इक्वल्स टू, इसको हम लिख सकते हैं three into ten to the power minus three. ठीक है बच्चों, तो अब मेरे पास क्या बच गया, अब मेरे पास यहाँ से जब हम इसको सॉल्व कर लेंगे बच्चों तो मेरे पास यहाँ पे टी बी आ जाएगा मेरा थ्री हंड्रेड केल्विन। ठीक है, ten to the power minus five, ten to the power minus three, ten to the power minus two बचा, ऊपर जाके हंड्रेड बन जाएगा, तो टी बी मेरा आ गया three hundred kelvin. Temperature at end B, ठीक है, टेम्परेचर एंड बी का आ गया 300 केल्विन। अब मुझे एंड ए का निकालना है, उसके लिए हमें क्या बोला गया, उसके लिए हमें बोला गया है कि हीट करंट जो है स्टडी है, ठीक है। अब हीट करंट होती है हमारी I equals to minus K A D T by D X, ठीक है बच्चों। ये हमें गिवन है, ये हमने यहाँ पे निकाल लिया, ये हमने निकाल लिया कितना 0.1, तो ये आ गया मेरा 0.1। अब हमें क्या निकालना पड़ेगा, अब हमें निकालना है टी ए। अच्छा, अब टी ए कहाँ से लाएंगे, तो उसके लिए हमें कंडक्टिविटी के एक रिलेशन दिया हुआ है, उसको यूज करते हैं। तो वो रिलेशन क्या था, माइनस की जगह माइनस आ गया, के को लिखा था टी अपॉन टी ए, तो टी अपॉन टी ए आ गया into A D T by D X, ठीक है बच्चों। अब हम इसको थोड़ा सा रीअरेंज कर लेते हैं, तो 0.1 into T A into D X upon A, ठीक है बच्चों। यहाँ पे क्या बचा, माइनस टी डी टी, ठीक है बच्चों, 0.1 T A D X upon A. इसको इंटीग्रेट कर लेंगे, इंटीग्रेट करते हैं, कहाँ से कहाँ तक करेंगे, तो देखो इसको करना पड़ेगा हमें 0 टू एल, because cylinder की लेंथ कितनी गिवन है, 64 सेंटीमीटर गिवन है, और इसको करना पड़ेगा कहाँ से कहाँ तक, इसको करना पड़ेगा हमें T A to T B, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पे टी ए को हमें फाइंड आउट करना है, ए हमें निकाल लेंगे हम, डी एक्स हमें पता है, तो इन सबको तो इंटीग्रेशन से बाहर हम ले लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे टी बी हमें पता चल गया, टी ए हमें निकालना है, तो देखो क्या बन जाएगा मेरे पास, ये बना फाइनली 0.1 इंटू टी ए, और डी एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे बच्चों वो हो जाएगा एक्स और that is L, तो लेंथ बन गई इंटू एल, एल कितना है 64 into ten to the power minus two, upon में एरिया मेरा हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, ठीक है, पाई इंटू आर, आर मेरा कितना है बच्चों, आर है मेरा two upon under root pi, square करेंगे फोर अपॉन पाई, तो फोर इंटू ये पाई यहाँ चला जाएगा, है ना, ये तो आ गया मेरा pi, pi into four into ten to the power minus four centimetre square के लिए, ठीक है बच्चों। ये तो हो गई एल एच एस की बात। आर एच एस की बात करेंगे तो यहाँ पे बन जाएगा मेरा minus T square by two, integrate करने के बाद कहाँ से इसकी लिमिट पुट करेंगे T A to T B, ठीक है, और टी बी कितना है बच्चों 300 है, ठीक है।
अब देखते हैं, इसको सॉल्व कर लेते हैं। पाई से पाई कैंसिल, फोर से सिक्सटी फोर गया सिक्सटीन टाइम्स, ठीक है बच्चों। Ten to the power minus two, ten to the power four, है ना, ये ऊपर जाके तो टेन टू दी पावर कितना बचा, टेन टू दी पावर टू बचा, दैट इज सिक्सटीन हंड्रेड, है ना। Sixteen hundred into one by ten that is one sixty, तो ये तो बच्चों मेरा बच गया one sixty T A. L H S की बात तो हो गई, आर एच एस की बात करते हैं, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। माइनस ये बन जाएगा मेरा, इस टू को भी हम इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये लीजिए ये टू भी आ जाएगा, minus T square T A, और ये बन गया मेरा three hundred, that is minus of three hundred square minus T A square. Okay, three twenty T A equals to क्या बन गया बच्चों, minus of three hundred square plus T A square. ठीक है बच्चों, इनको एक साइड ले आएंगे और इक्वेट कर लेंगे और इसके रूट्स करके हम यहाँ पे आंसर निकाल लेंगे बच्चों। तो ये बन गया मेरा, देखो T A square minus of three hundred का whole square minus three twenty T A equals to zero. या फिर इसको हम थोड़ा सा और रीअरेंज कर लेते हैं बच्चों, यहाँ पे हम यहाँ पे लिख देते हैं, हम इसको यहाँ पे ऐसे लिख लेते हैं three hundred T A square minus three twenty T A minus three hundred का होल स्क्वायर इक्वल्स टू जीरो। अब थ्री ट्वेंटी को बच्चों हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे इसको हमें रूट्स करने पड़ेंगे, तो देखिए इसको हम लिख सकते हैं minus five hundred T A plus one eighty T A minus three hundred का whole square equals to zero. बच्चों फाइव हंड्रेड माइनस वन एट्टी करेंगे दैट इज थ्री ट्वेंटी होता है, तो बीच वाली वैल्यू आ गई, इसका स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा नाइन्टी थाउजेंड, ठीक है। एंड एटी इंटू फाइव नाइन्टी होता है, तो वो भी हमारी मैच कर जाएगी। तो देखिए यहाँ से हम कॉमन निकालते हैं तो टी ए कॉमन आएगा बच्चों, तो ये क्या बन गया टी ए माइनस फाइव हंड्रेड, यहाँ से प्लस वन एट्टी कॉमन ले लेंगे तो ये बना T A minus five hundred equals to zero. अब बच्चों इसके दो रूट्स हो गए, एक तो हो गया T A minus five hundred, दूसरा हो गया बच्चों टी ए प्लस वन एट्टी।
तो यहाँ से हमें टीए की दो वैल्यूज मिलेंगी बच्चों। क्या क्या मिल रही हैं दो वैल्यूज? एक तो मिल जाएगा T A equals to five hundred और एक मिलेगा T A equals to minus of one eighty kelvin, है ना। अब आप लोगों ने देखा था बच्चों कि टीबी का टेम्परेचर कितना आ रहा था, टीबी आ रहा था हमारा 300 केल्विन, ठीक है, टीबी आ रहा था 300 केल्विन। तो ऑब्वियस सी बात है कि ए का टेम्परेचर उससे ज्यादा ही होगा, कम तो हो नहीं सकता, क्योंकि जब ए का टेम्परेचर ज्यादा होगा तभी तो एनर्जी रेडिएट ट्रांसफर होके हीट हीट करंट फ्लो होके टेम्परेचर बी तक पहुंचेगी और वो उसको रेडिएट करेगा। तो ए का टेम्परेचर ज़्यादा होना ही है, तो 300 से ज़्यादा वैल्यू कौन सी दिख रही है, 500। इसलिए टी ए का जो टेम्परेचर होगा, temperature of end A is 500 and that is our answer 500 kelvin. I hope कि ये क्वेश्चन आप सभी को बच्चों अच्छे से समझ में आया होगा और आपका आंसर भी आया होगा और इसमें बहुत सारी नई नई चीजें आपको सीखने को मिली होगी। तो इसी तरीके के और चैलेंजिंग क्वेश्चंस देखने के लिए आप लगातार देखते रहिए Brainstorm Series और stay tuned with ALLENJEE। अब चलते हैं हम हमारे नेक्स्ट Brainstorm क्वेश्चन की तरफ बच्चों।